देश में अब जानलेवा कोरोना वायरस की दूसरी लहर कम हो रही है। हालाँकि अभी भी देश के कई राज्य ऐसे हैं जहाँ रोजाना दर्ज होने वाले संक्रमण मामलों में कमी नहीं देखी जा रही है। महाराष्ट्र, कर्नाटक, असम, तेलंगाना, बंगाल समेत देश के आठ राज्यों में कोरोना की रफ्तार कम होने का नाम नहीं ले रही। महाराष्ट्र में कोरोना के 6,740 नए मामले सामने आए हैं, जबकि इक्यावन और मरीजों की मौत होने के साथ मृतक संख्या एक लाख तेईस हजार एक सौ छत्तीस हो गई है। वहीं कर्नाटक में संक्रमण के 2848 नए मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही असम में पिछले 24 घंटों में 2640 नए मामले सामने आए। पश्चिम बंगाल में कोरोना के आठ सौ पचासी नए मामले सामने आए हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि मिजोरम में पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के 520 नए मामले सामने आए। इसी के साथ आपको जानकारी दें कि तेलंगाना में संक्रमण के 808 नए मामले सामने आए। छत्तीसगढ़ में पिछले 24 घंटों के दौरान 319 लोगों में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई है। वहीं असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने एनकाउंटर के लेकर एक चौंकाने वाला बयान दिया है। उन्होंने कहा कि कोई अपराधी पुलिस कस्टडी से भागने की कोशिश करता है तो उसे गोली मार देनी चाहिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि अगर कोई भी अपराधी पुलिस से हथियार छीनने की कोशिश करता है या फिर पुलिस पर गोलीबारी करता है तो उसके लिए एनकाउंटर का पैटर्न अपनाया जाना चाहिए। इसी के साथ मुख्यमंत्री ने कहा कि जब कोई मुझसे पूछता है कि क्या राज्य में मुठभेड़ का पैटर्न बन गया है, तो मैंने कहा कि अगर अपराधी पुलिस हिरासत से भागने की कोशिश करता है तो ये पैटर्न होना चाहिए। मुख्यमंत्री शर्मा ने पहली बार असम के सभी थाने के प्रभारियों के साथ आमने सामने बैठक की। बैठक के दौरान उन्होंने कहा कि अगर कोई आरोपी सर्विस बंदूक छीनकर भागने की कोशिश करता है या फिर पुलिस कस्टडी से भागता है और अगर वो दुष्कर्म का आरोपी है तो कानून ऐसे लोगों के पैर में गोली मारे और कानून पैर में गोली मारने की इजाजत देता है, ना कि छाती में। आपको बता दें कि असम में एनकाउंटर की बढ़ती संख्या को लेकर पक्ष और विपक्ष के बीच राजनीतिक आरोप और प्रत्यारोप भी तेज हो गए हैं। गौरतलब है कि राज्य में कथित तौर पर पुलिस कस्टडी से भागने के प्रयास में करीब एक दर्जन संदिग्ध उग्रवादियों और अपराधियों को हाल के दिनों में एनकाउंटर में मार गिराया गया था। वहीं पीएम मोदी आज जनसंघ के संस्थापक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी को उनकी जयंती पर नमन किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि डॉक्टर मुखर्जी ने अपना जीवन भारत की एकता और प्रगति के लिए समर्पित कर दिया। प्रधानमंत्री मोदी के अलावा बीजेपी के कई अन्य सीनियर नेताओं ने श्यामा प्रसाद मुखर्जी की जयंती पर उन्हें याद किया। इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने कहा कि मैं डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी को उनकी जयंती पर नमन करता हूं। उनके उदात्त आदर्श देश भर में लोगों को प्रेरित करते हैं। डॉक्टर मुखर्जी ने अपना जीवन भारत की एकता और प्रगति के लिए समर्पित कर दिया। उन्होंने खुद को एक उल्लेखनीय विद्वान और बुद्धिजीवी के रूप में भी प्रतिष्ठित किया है। आपको बता दें कि देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मुखर्जी को अंतरिम सरकार में उद्योग एवं आपूर्ति मंत्री के रूप में शामिल किया था, लेकिन नेहरू और पाकिस्तान के तत्कालीन प्रधानमंत्री लियाकत अली के बीच हुए समझौते के बाद उन्होंने मंत्रिमंडल से त्यागपत्र दे दिया था। मुखर्जी ने तत्कालीन कांग्रेस सरकार द्वारा अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू एवं कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा देने का मुखरता से विरोध किया था। मुखर्जी को 11 मई उन्नीस सौ तिरपन को परमिट सिस्टम का उल्लंघन कर कश्मीर में प्रवेश करने के लिए गिरफ्तार कर लिया गया था। साल उन्नीस सौ तिरपन में 23 जून को जेल में रहस्यमयी परिस्थितियों में उनकी मौत हो गई थी। बीजेपी उनकी पुण्यतिथि को बलिदान दिवस के रूप में मनाती है।